सभी को नमस्कार। आ, मेरा नाम गोकुल सैनी है और मैं बानसूर से युवा जागृति संस्थान से हम अपनी टीम के साथ यहाँ आए हैं। और सीधे तौर पे अगर हम बात करें कि ये जो प्रोजेक्ट क्या है और किस मकसद के साथ हमने इस प्रोजेक्ट को आरंभ किया है, आज से एक साल पहले हमने बानसूर में एक कल्पना की थी कि क्यों ना हर गांव में एक ऐसा सेटअप हो।
डायरेक्टर सर हैं हमारी संस्थान के।
मोस्टली हमने उस समय क्या किया कि एक आरंभ किया इस स्टार्टअप को और बानसूर के हर गांव में 148 गांव हैं हमारे वहाँ राजस्व। जैसे अगर हम अलवर की बात करें दो हज़ार बहत्तर गांव हैं, जो अभी राकेश जी ने आप लोगों को बताया। आप लोगों को यहाँ बुलाने का हमारा मकसद क्या है कि जो काम आप कर रहे हैं, कोई मित्रा हो सकता है, किसी का स्कूल हो सकता है या फिर कोई और काम हो सकता है, और विशेषकर इसमें महिलाओं को जोड़ा गया है कि महिलाएं आत्मनिर्भर कैसे बने, उसके लिए हम लोग उसकी मदद करें। फॉर एग्जाम्पल, आप एक ई मित्रा की दुकान चलाते हैं और आपके पास ई मित्रा का बहुत सारा काम है, आपको एक स्टाफ रखना पड़ता है। कई बार क्या होता है, कोई ब्याह शादी प्रोग्राम हुआ या कोई मीटिंग हुई तो आपको अपनी दुकान का शटर बंद करके अगर कर्मचारी नहीं तो आपको वहाँ जाना पड़ता है। देखो, आप ऐसी सिचुएशन में आपके साथ जो आपकी मिसेज है या फिर आपके परिवार में जो भी महिला इस काम को सीखना चाहेगी, वो एक तो आपके साथ उस मैन पावर का जो गैप है उसको भरने का काम करेगी। साथ में आप जो भी काम कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि हर सर्विस में आपको उसी की ज़रूरत पड़ेगी। अभी मैं आपको एक महत्वपूर्ण जो सर्विसेज जो चल रही है सीएससी के माध्यम से, सीएससी क्या है? कॉमन सर्विस सेंटर, जिसे हम सीएससी के नाम से जानते हैं। भारत सरकार का सूचना प्रसारण मंत्रालय का एक पार्ट है जिसको हम सीएससी ई गवर्नेंस के नाम से जानते हैं। अपने राजस्थान में ई मित्रा एक अलग से प्लेटफॉर्म चलता है, लेकिन बाकी स्टेट्स में ये एक ही जगह चलता है। वहाँ ग्राम सेवा केंद्र के नाम से, जन सेवा केंद्र के नाम से या सीएससी के नाम से ये सर्विसेज बहुत सारी चीज़ों को लेकर चलती है। यूपी में कहीं मित्रा का कॉन्सेप्ट नहीं है, वहाँ सिर्फ लोग सीएससी को जानते हैं। आज से पहले अगर हम दो तीन साल पहले की बात करें तो जो लोग ई मित्रा आईडी चलाते थे उनको एक आईडी और मिलती थी जिसको बोला जाता था ओएमटी आईडी। डीजी पे सखी एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें एक महिला गांव में रहकर, घर में रहकर अपने घर के कामकाज को करते हुए इस काम को कर सकती है, कोई बाउंडेशन नहीं। अब मैं तरीका बताता हूं कि आप कहोगे साहब तीन रुपये साढ़े, ये जो नॉर्मली तीन रुपये कुछ पैसा जो कमीशन आप दे रहे हो, इससे क्या चलेगा? नरेगा का काम सब गाँवों में चल रहा है। अमूमन नरेगा का पैसा हर पंद्रह दिन में खाते में आ जाता है मस्ट्रोल का। आपको कुछ नहीं करना, जहाँ नरेगा का मैट है काम चलता है ना, वहाँ एक बार विजिट करो, आप चले जाओ, उन मिसेज को साथ लेके जाओ या फिर वो अकेली चले जाए, कोई बड़ा इशू नहीं है इसमें। वहाँ जाके उससे कह दो भाई तुम्हारा पैसा कब डलता है, इतने तारीख को, कि भाई तुम पैसा लाने के लिए बैंक जाती हो, यहाँ से एक दिन की हाजिरी एबसेंट करती हो, फिर जाके पैसा लेके आती हो। आप पैसा साथ ले जाओ, वहाँ उनका आधार कार्ड के लिए बोला भाई तुम आधार कार्ड ले आना, अपना अंगूठा वहीं पे लगाया और उनको पेंशन वहीं दे आओ। इससे क्या फ़ायदा हुआ कि महीने में एक साथ ग्राहक मिल गए आपको, कस्टमर मिल गए, और उनका पैसा निश्चित है कि एक मजदूर दस दिन काम करके आ रहा है तो तीन चार हजार रुपये तो वो निकालेगा।
दो हज़ार से मरे से मरे दो हज़ार रुपये तो मिनिमम निकालता है। एक साइट पे कम से कम साठ आदमी तो काम करते हैं। समझ रहे हो मेरी बात को? साठ आदमी को अगर आप दो बीस बीस हज़ार, दो दो हज़ार रुपये भी देते हो तो एक लाख बीस हज़ार रुपये हो गए। अब आप अगर एक लाख बीस हज़ार का तीन रुपए के हिसाब से भी आप लगाते हो अगर कमीशन, तो आपने तीन चार सौ रुपये आराम से कमा ली। काम क्या होगा, घंटे दो घंटे का। ऐसे ही दूसरी साइड पे चले जाओ, तीसरी पे चले जाओ, महीने में जैसे चार बार पांच बार आप अपना काम करो, चार पाँच हज़ार रुपये का कमीशन आराम से आसानी से बन जाएगा। जो भाई ई मित्रा का काम कर रहे हैं वहीं पे आप अपना डीजीपे का काम चालू कर लो। ऐसा थोड़ी है कि भाई वो एक जगह काम नहीं कर सकते, आप इस काम को आसानी से कर सकते हो। डीजीपे सखी बनने के लिए हम जो लोग आपको क्या बेनिफिट देंगे, पहला पार्ट आपको पूरी ट्रेनिंग, सीएससी की जितनी भी सर्विसेज होंगी, जैसे चार सौ पैंसठ सर्विस मैंने बताई, कौन सी सर्विस को कौन बेटर करना चाहता है। जैसे अभी भाई साहब बता रहे थे, साहब मेरी स्कूल चलती है तो स्कूल के लिए अलग तरह का काम है। जैसे कोई टीचर आपके स्कूल में नहीं आया यार, बच्चे स्मार्ट टेक्नोलॉजी से टीचिंग सीखना चाहते हैं, तो इसका एक प्लेटफॉर्म है जिसे टॉपर डॉट कॉम कहते हैं। वो मतलब विश्व के ऐसे टॉप टीचर्स हैं, हिंदी अंग्रेजी अलग अलग जो लैंग्वेजेज हैं इंडिया की, उसमें उसमें कंटेंट अवेलेबल है। आप कौन सी चीज़ पढ़ना चाहते हो बच्चे का, वो एक आप एक स्कूल के नाम से एक आईडी खरीद लो। समझ रहे हो मेरी बात को? कक्षा छः से लेकर तीन से लेके बारह तक का होता है। आपने एक पैकेज खरीद लिया, आज भाई एक टीचर फला विज्ञान वाला टीचर नहीं आया, तो आप अपने एक क्लासरूम में एक एलसीडी लगाओ, कंप्यूटर से जोड़ दो बच्चों को, और क्या चैप्टर पढ़ा रहा था उसी को चला के बच्चों को दिखा दो।